हेलो दोस्तों, Planet Power कंपनी का Blower machine मॉडल नंबर है EBC 40N। ये मशीन पहले बहुत ही अच्छा था, अभी जो मशीन कंपनी ने तैयार किया है इसमें जो क्वालिटी है ना थोड़ा आपको अलग देखने को मिलते हैं। ये नया मशीन में Armature डैमेज हो गया था, तो कैसे डैमेज हुआ, मैं जब मशीन को चलाया तब उसमें स्पार्किंग नहीं हो रहा था। उसके बाद इसमें जो पाइप है ना, पाइप डाल के जब इसको चलाया उसके बाद इसमें Armature से बहुत ज़्यादा स्पार्क दे रहा था। इसमें जो Armature फील्ड, उसमें जो कार्बन यूज़ किया है उसमें जो क्वालिटी है ना आपको थोड़ा लो क्वालिटी वाला पेयर पास इसमें फिटिंग देखने को मिलते हैं। अब मशीन पहले जो था ना बहुत ही अच्छे थे, उसमें जो पंखा देते थे उसमें पंखा का क्वालिटी भी आपको अच्छे देखने को मिलते हैं। इसमें जो बॉक्स का फिटिंग्स किया ना आपको ओवरऑल सब कुछ अच्छा देखने को मिलते हैं, देखने में अच्छे हैं। अंदर वाला जो फिटिंग्स है आपको देख के पता चलेगा उसमें कितना अच्छा है। तो कंपनी के साथ एक बुक दिए जाते हैं, बुक में मशीन में एक पिक्चर देते हैं कैसे फिटिंग होता है उसके बारे में कुछ डिटेल्स जानकारी और पेयर पार्ट्स के डिटेल्स आपको नेम इसमें देखने को मिलते हैं। नेम देख के आप ऑर्डर कर सकते हो। और उसमें वारंटी कार्ड दिए जाते हैं। Planet Power कंपनी का जो ब्लोअर पहले मिलते थे बहुत ही अच्छे थे, मेरे पास अभी भी रखा हुआ है, बहुत पुराना, उसका वीडियो भी आपके साथ शेयर करेंगे। अब बहुत ही अच्छे मशीन है, अभी भी चल रहा है, उसमें जो क्वालिटी है ना इसके साथ मैच नहीं करेगा। तो सिक्स मंथ का वारंटी दिया जाता है, उसमें वारंटी कार्ड में जो सीरियल नंबर होता है मशीन के साथ मैच करते हैं, वो भी आपके साथ शेयर कर देते हैं। ये नया मशीन है, बिल्कुल नया है, मैंने कल इसको लेके आया था और उसको बेचने के लिए, तो नया मशीन देख के मैंने Unboxing वीडियो आपके साथ शेयर करने के बारे सोचा। तो ओपन करके मैंने जब देखा इसमें क्वालिटी में बहुत ज़्यादा अंतर है, आपके साथ मैंने शेयर किया है, तो आपको दिखाना है। तो कंपनी ने इसमें जो प्रॉब्लम है उसको भी देखना चाहिए, तो ऐसे ना हो, सभी के लिए अच्छा होंगे। देखिए मशीन में जो सीरियल नंबर और गारंटी कार्ड में जो सीरियल नंबर है दोनों मैच हो रहा है। कंपनी वाला जो मशीन होता है उसमें जो वारंटी कार्ड होते हैं उसमें सीरियल नंबर देखने को मिलते हैं, और चाइनीज़ मशीन में जो वारंटी कार्ड दिए जाते हैं उसमें सीरियल नंबर नहीं होते हैं। तो कंपनी और चाइनीज़ में आपको ये अंतर देखने को मिलते हैं। मशीन को चलाते हैं, इसमें प्रेशर बहुत ही ज़्यादा है, सब कुछ साफ कर देंगे। बहुत ही तो इसमें और थोड़ा प्रेशर बढ़ेगा। इसमें जो हम इसको थोड़ा सा छोटा करेंगे ना, इसका क्वालिटी भी है ना बहुत ही मस्त है। तो इसमें होल्डर को ऐसे डाल देना है, थोड़ा सा प्रेशर नया नया है, थोड़ा टाइट है, तो इसी वजह से हम इसमें डाल नहीं पा रहे ठीक से। थोड़ा सा टाइट लगेंगे। इसके बाद इसको घुमा लेना। अभी लॉक हो गया। अभी देखिए इसमें हम इसको सेक्शन को डाल दिया है। अभी इसमें प्रेशर देगा ना तो आपको इसका पता चल जाएगा। देखिए हो गया ना, प्रेशर निकाल दे रहा है। मशीन में बहुत ही ज़्यादा प्रेशर है भाई, ठीक है। देखिए नया मशीन है, इसमें फास्ट दे रहा है भाई। क्या हो गया, फास्ट दे रहा है तो क्या हो सकता है मशीन में, फास्ट क्यों दे रहा है? देखिए भाई मशीन हम चला रहे हैं ना, बहुत ही ज़्यादा फ्लाश दे रहा है। देखिए आग निकल रहा है, क्या हो सकता है? नया मशीन जब इसमें लोड दिए, पाइप डालने के बाद मशीन में फ्लाश दे रहा है, तो क्या हो सकता है? नया मशीन है तो नया मशीन में वारंटी दिए जाते हैं, Armature चेंज कर देंगे। तो बिल्कुल नया मशीन है, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं किया मैंने, थोड़ा सा लोड दिया उसमें Armature जल गया। तो कितना अच्छा क्वालिटी है उसके अंदर, तो ओपन करके देखना है। तो पहले कार्बन मैंने ओपन किया, कार्बन ओपन करने के बाद जो देखा है ना, आपके साथ शेयर करते वीडियो अच्छे से देखिए। मशीन में जो कार्बन यूज़ किया है ना, कंपनी वाला कार्बन तो नहीं लगेंगे। मार्केट में जो चालू कार्बन मिलते हैं, आइकन कंपनी का जो कार्बन होता है, जैसे क्वालिटी होता है ना, सेम क्वालिटी आपको देखने को मिलते हैं। मशीन के साथ जो कार्बन आता है ना, एक जो छोटे हाथे ए होता है ना, उसी का एक लोगो रहते हैं। कार्बन का क्वालिटी बहुत ही अच्छे होता है, बहुत दिन तक चलते भी था। इसमें जो कार्बन दिया ना, थोड़ा अलग है। जो Planet Power कंपनी का पहले पहले मशीन खरीदे हैं, बहुत ही पुराना मशीन, उसमें मशीन का जो मॉडल है कुछ अलग देखने को मिलते हैं। अभी इसमें कुछ अलग आपको देखने को मिलते हैं और उसमें कार्बन का क्वालिटी भी बहुत ही अच्छे होता है। तो ऐसे कार्बन तो नहीं देते थे, तो कार्बन भी आपको चेंज लगेंगे। मशीन को ओपन करते हैं तो उसमें जो फ़ैन यूज़ किया ना, वो भी आपको अलग देखने को मिलेंगे। धीरे धीरे करके ओपन करते हैं, बड़े से ओपन हो गया है। देखिए इसमें जो फाइबर क्वालिटी आपको थोड़ा हेवी देखने को मिलेंगे। इसमें क्वालिटी तो बहुत ही अच्छे हैं। इसमें जो फ़ैन है ना, फ़ैन का क्वालिटी मेरे को अच्छा नहीं लगा। तो इसमें जो फ़ैन यूज़ किया है, थोड़ा आपको लो क्वालिटी वाला फ़ैन देखने को मिलेंगे। फ़ैन ओपन करके आपको दिखाते हैं। फ़ैन बड़े से ओपन हो गया है।
देखिए फ़ैन में जो क्वालिटी है ना, आपको थोड़ा लो क्वालिटी वाला फ़ैन दिखाई देता है। कंपनी पहले जो ब्लोअर तैयार किया था उसमें जो फ़ैन देते थे उसके अंदर एल्यूमिनियम का सॉकेट देखने को मिलते हैं, जैसे बॉस कंपनी मशीन में आपको देखने को मिलते हैं, तो इसमें ऐसे देखने को नहीं मिल रहा है। तो इसमें थोड़ा सा प्रेशर पड़ने पर पंखा डैमेज हो जाता है और एल्यूमिनियम सॉकेट रहने पर जल्दी डैमेज नहीं होते थे। धीरे धीरे करके Armature को ओपन करते हैं, धीरे से प्रेशर देने पर बड़े से Armature ओपन हो जाएगा। धीरे धीरे करके ओपन करते हैं, बड़े से ओपन हो गया। मशीन में जो Armature फील्ड कॉयल यूज़ किया है उसमें जो क्वालिटी है आप खुद देखिए। इसमें जो एक आपको ट्यूब दिखाई दे रहा है ना, जैसे मार्केट में हम चालू ट्यूब होता है ना, वही इसमें यूज़ किए हैं। तो ऐसे ही आपको क्वालिटी देखना, कंपनी में ऐसे क्वालिटी देखने को नहीं मिलते। यहाँ से Armature डैमेज हो गया है, तो Armature में जो क्वालिटी है आप देखिए, तो आपको जो रियल है ना वही दिखा रहे हैं, कुछ भी झूठ नहीं दिखा रहे हैं। तो इसमें Armature डैमेज हो गया, नया मशीन है। देखिए नया मशीन है, थोड़ा सा प्रेशर दिया उसके बाद ही इसमें Armature डैमेज हो गया। पहले तो बड़े से चल रहा था, उसमें जो पाइप है ना, पाइप डालने पर इसमें Armature डैमेज हो गया। तो मशीन में बोल रहे थे इसमें हंड्रेड परसेंट कॉपर इसमें फील्ड Armature दिए हैं। तो किसी को बातें हैं को विश्वास नहीं होता है, मेरे को खुद देखना है। तो मैंने इसमें एक कुछ सामान लेके उसमें थोड़ा सा वायर को चेकिंग कर लेते हैं। मैंने उसमें चेकिंग किए हैं, तो मेरा जो रियल है ना, जो करते हैं आपके साथ वही शेयर करते हैं। तो मेरे को ऊपर बहुत सारे फ्रेंड्स विश्वास करता है, तो उसको जो विश्वास है ना उसको ठीक रखना है। तो हमें बारीकी से चेकिंग करके जो सच्चाई है उसको बताना है।
मैंने थोड़ा बारीकी से चेक किया, उसमें जो Armature फील्ड कॉइल यूज़ किया है कॉपर बाइंडिंग है, तो उसमें कॉपर बाइंडिंग है। इसमें क्वालिटी थोड़ा आपको लो क्वालिटी वाला देखने को मिलते हैं। मेरे पास एक Armature है, उसका क्वालिटी इसके साथ कंपेयर करेंगे तो आपको भी देख के पता चल जाएगा। देखिए मैंने एक नया Armature लेते हैं, यूरी कंपनी का चाइनीज़ Armature है। तो इसमें जो क्वालिटी है कंपनी से थोड़ा लो क्वालिटी वाला होना चाहिए, तो इसमें आपको जो क्वालिटी है ना आपको अच्छा दिखाई देगा। पहले जो मशीन है उसमें जो Armature है ना इससे भी ज़्यादा अच्छा देखने को मिलते हैं आपको। इसमें जो Armature है और अभी जो कंपनी के साथ मैंने Armature बाहर किया है, दोनों में आपको बहुत ही ज़्यादा अंतर देखने को मिलते हैं। तो जो सच है ना आपके साथ वही शेयर कर रहे हैं, कुछ भी झूठ नहीं है। दिखाने के लिए Armature को बाहर किया था, उसके बाद मेरे को लगा इसमें जो Armature डैमेज हुआ ना, मैंने जो Armature दिखाया वो Armature फिटिंग करके मशीन को चला के देखते हैं उसमें रिजल्ट क्या आ रहा है। तो Armature में जो बैरिंग यूज़ किया है ना, बैरिंग भी थोड़ा प्ले हो गया, तो वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। नया मशीन है, चला ही नहीं, बैरिंग उसमें डैमेज हो गया। तो बैरिंग का क्वालिटी कितना अच्छा है आप खुद देखो। हमें जो सच्चाई ना वो आपको दिखाना है, कुछ भी झूठ मूठ के आपको दिखाएंगे नहीं। इसमें नया बैरिंग और नया Armature फिटिंग करके मशीन को चलाएंगे।
इसमें जो बैरिंग है ना, बैरिंग को हम ओपन करके इसमें वॉशर ओपन करके मशीन को फिटिंग करते हैं। तो सभी मशीन जैसे फिटिंग करते हैं ना, ऐसे फिटिंग किए हैं। तो उसमें जो प्रॉब्लम हुए आपके साथ शेयर करते हैं, कितना मेहनत लगा और कितना प्रॉब्लम हुए हैं तो आपके साथ शेयर करते हैं। नया बैरिंग उसमें फिटिंग करेंगे ना, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होता। तो पहली बार कर रहे हैं तो उसमें प्रॉब्लम हुआ था। जो नया Armature मैंने लिए हैं उसमें दोनों बैरिंग फिटिंग करके मशीन को फिट कर देते ना, जल्दी फिटिंग हो जाता। ऐसे नहीं किया, क्यों नहीं किया? तो इसमें मशीन में जैसे फिटिंग था ऐसे करने के मैंने कोशिश की है, तो इसमें कितना तकलीफ हुए हैं और जो रियल है आपके साथ शेयर करते हैं। तो पूरा वीडियो आप अच्छे से देखिए। तो नया बैरिंग लेते हैं, बैरिंग का साइज है सिक्स जीरो एट। दोनों बैरिंग को हाइड्रोलिक प्रेस में फिटिंग करेंगे। हाइड्रोलिक प्रेस में बैरिंग बड़े से फिटिंग हो गया है। तो बैरिंग फिटिंग होने के बाद घुमा के भी चेक करना है, बड़े से घूम रहा है। इसमें बैरिंग आपको प्ले दिखाई नहीं देगा।
फिटिंग हमें बड़े से करना है, तो अंदर जब डाला ना बड़े से इसमें फिटिंग हो गया। देखिए बड़े से फिटिंग हो गया है। थोड़ा सा हम टक्कर मार के उसको फिट करने की कोशिश किया, बड़े से मूव कर रहा है। तो इसके अंदर जो रबर है ना उसको फिटिंग करके हम चला के देखते हैं तो बड़े से फिट हो जाएगा। तो उसे फिटिंग करने में कितना तकलीफ हुआ है ना आपको देखना चाहिए। इसमें फिटिंग नहीं बैठ रहा है, तो मैंने सोचा इसमें फिटिंग नहीं बैठ रहा है तो इसमें जो वाशर मैंने डाले हैं ना उसको ओपन करके फिर से इसमें वाशर खोल के हम बैरिंग को फिटिंग करेंगे, बड़े से फिट हो जाएगा। मैंने एक बार सोचा आगे वाला बैरिंग खोलेंगे, दूसरे बार सोचा मैंने पीछे वाला बैरिंग खोलेंगे। एक बार मैंने को लगा पीछे वाला बैरिंग खोल के एक बार देख लेते उसमें क्या रिजल्ट आ रहा है। पीछे वाला बैरिंग मैंने खोल लिया, उसमें वाशर को खोल के हाइड्रोलिक पेज में बैरिंग को फिटिंग की है, बड़े से फिटिंग हो गया। अभी इसमें फिट करके देखते हैं उसमें रिजल्ट क्या आ रहा है। बड़े से इसमें फिट बैठ गया है, अंदर भी चला गया है। अभी बड़े से फिटिंग होने के बाद एक और एक प्रॉब्लम आ गया, Armature बड़े से मूव नहीं हो रहा है। क्या हो गया? ऐसा तो नहीं होना था, पहले तो बड़े से मूव कर रहा था, अभी क्या हो गया? उसमें वाशर ही तो मैंने उसमें खोला था, क्या हो सकता है? तो हमें देखना है उसमें क्या हो सकता है। तो अभी थोड़ा बाहर करने पर जब भी घुमा रहे हैं ना बड़े से मूव कर रहे हैं, तो हम उसको देखते इसमें क्या हो सकता है।
तो इसमें कार्बन होल्डर इसमें साथ टच हो सकता है, तो ऐसा तो नहीं हो सकता है कि उसमें आर्मेचर तो सेम ही है। तो मैंने दोनों आर्मेचर एक साथ देखा, इसमें जो कॉमीटर है ना, कॉमीटर में आपको छोटे बड़े देखने को मिलते हैं। कंपनी के साथ जो आर्मेचर दिया है उसमें कॉमीटर आपको थोड़ा छोटे देखने को मिलते हैं। जो मैंने यूरी कंपनी का आर्मेचर लिया है ना, उसमें कॉमीटर थोड़ा बड़े देखने को मिलते हैं। तो इसी वजह से फिटिंग नहीं हो रहा है। इसमें जो कार्बन होल्डर है थोड़ा हमें बाहर करना है, उसके बाद जब फिटिंग करेंगे ना बड़े से मूव करेगा। में हम कुछ अंदर डाल के जब इसको टक्कर मारते हैं ना, तो हमें बहुत ही प्यार से सावधानी बरतना है। तो उसके बाद ओपन करना है। अंदर डाल के कार्बन होल्डर कितना हमें अंदर रखना है, हमें देख देख के उसमें एडजस्ट बना के उसमें फिटिंग करना है। बहुत ही प्यार से उसको करना है। इसमें कार्बन का जो फिटिंग्स है ना, आपको उसमें देख कर करना है। आपको आर्मेचर का जो कॉमीटर है उसमें अंदर ज़्यादा भी लेके जाना नहीं है, कम भी नहीं है। ज़्यादा होने पर उसमें क्या होगा, गैप ज़्यादा रहेंगे तो उस पर स्पार्किंग होने का चांस होता है। कम होने पर उसमें स्पार्किंग नहीं होगा। उसमें इतना भी कम नहीं करना है उसमें टच हो जाए। टच होने पर, होल्डर के टच होने पर उसमें कॉमीटर डैमेज होने का चांस होता है। आपको उसको एडजस्ट को देख कर करना है। फिटिंग बड़े से हो गया है, स्क्रू फिटिंग करके चला के देखते हैं।
फिटिंग करने के बाद मैंने देखा बड़े से मूव नहीं हो रहा है, तो फिर से हमें खोल के उसमें आगे जो वाशर मैंने दिए है ना उसको खोल के फिर से हमें फिटिंग करके देखना है। देखिए बड़े से फिटिंग हो गया है, बड़े से मूव भी हो रहा है। तो इसमें स्क्रू फिटिंग करके चला के देखते हैं। मशीन बड़े से फिटिंग हो गया है, तो हमें थोड़ा पाइप देके टक्कर मार के और थोड़ा फ्री बना लेते हैं। बड़े से मूव हो रहा है तो इसमें पंखा फिटिंग करके कार्बन डाल के चला के आपके साथ शेयर करते हैं। हमें इसमें एडजस्ट भी देख लेना है, कार्बन होल्डर का जो एडजस्ट है ना हमें देख के इसको फिट करना है।
बड़े से फिटिंग हो गया है। कार्बन डाल के मशीन को हम चलाते हैं। अल्फ़ा कंपनी का ड्यूटेन कार्बन मशीन में फिटिंग करते हैं। बड़े से फिटिंग हो गया है। पहले सीरीज में टेस्ट करेंगे, उसके बाद डायरेक्ट में मशीन को चलाएंगे। देखिए दोस्त, मस्त चल रहा है।
प्रेशर देखा, पहले प्रेशर देखिए और अभी के
Armature डालने के बाद मशीन बड़े से चल रहा है, उसमें प्रेशर भी थोड़ा ज़्यादा आपको लग रहा है, तो उसमें पाइप डाल के चला के देखते हैं।
अभी इसको देखिए, ये जो ब्लोअर में हम इसको देखा, देखिए ऐसा आंगली ना आंगली रख ही नहीं पा रहा है। देखिए देखा कैसा हो रहा है, प्रेशर देखिए, पहले इतना प्रेशर ही नहीं होता था। देखा प्रेशर प्रेशर देखिए। इसको भी यहाँ से हम हट हटा सकते हैं।
मशीन बड़े से चल रहा है, उसमें Armature भी बड़े से फिटिंग हो गया, उसमें स्पार्क भी नहीं हो रहा है। मैंने जो Armature मशीन में फिटिंग किया है ना, पहले मशीन में ऐसे Armature फिटिंग होते थे, तो Armature बढ़िया था। उसमें जो Armature, फील्ड कॉयल, फ़ैन है, सभी क्वालिटी है ना बहुत ही अच्छे हैं। अभी जो मशीन है उसमें क्वालिटी आपको थोड़ा अलग देखने को मिलते हैं। जो रियल है, जो सच है, आपके साथ शेयर किया है। तो आपको मैंने जो सच्चाई ना आपके साथ शेयर किया है। आपको एक अच्छा वाला Blower Machine खरीदना है तो आप ब्रांडेड जो कंपनी है जैसे बॉस, डिवॉल्ट, हिटाची, माकिटा, चारों कंपनी से एक मशीन आप खरीद लीजिए, बहुत ही अच्छा रहेगा। मशीन का जो प्राइस है आपको तीन हज़ार से ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे। तो उसमें क्वालिटी में आपको कुछ भी इशू देखने को मिल नहीं मिलेंगे। आप बहुत ही अच्छे मशीन होता है, तो आप बॉस कंपनी का मशीन भी ले सकते हो। मैंने वीडियो आपके साथ शेयर किया है, उसमें बॉडी डैमेज हो गया, मैंने बॉडी को रिपेयर करके मशीन का वीडियो दिया है, आप देख सकते हो। मशीन बहुत ही अच्छे है, अभी भी मशीन चल रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है।